खाल-बाद की मसूरी पुलिस ने मईला की हत्या का किया खुलासा गाजियाबाद की मसूरी पुलिस ने थाना मसूरी शेतर में बीती 13 जून को गाउं बयाना में हुई विवायता की हत्या का खुलासा किया है पुलिस ने इस हत्या के आरोप में पती और सगे भाई को गिरफतार किया है पुलिस ने हत्या में इस्तिमाल फावडा आरोपी से बरामत कर लिया है गाजियाबाद के थाना मसूरी शेत्र में पती और सगे भाई ने मिलकर फावडे से मारकर बीती तेरा तरीक को सीमा नामक महिला की हत्या कर दी थी पकरे गए आरोपी में से एक सीमा का भाई भी है तो वहीं उसका दूसरा कातिल उसका वह पती है जिसने साथ फेरे लेकर साथ जन्म रिष्टे निभाने की कसम अगनी के सामने खाई थी तेरा जून को यह दोनों ही पवित्र रिष्टे तार तार हो गए और पती और भाई दोनों हैवान बन गए और दोनों ने मिलकर सीमा के घर के अंदर ही उसकी हत्या फावरे से कर दी थी जिसके बाद पुलिस ने जाच के बाद इने हिरासत में ले लिया है पुलिस की गिरत में खड़े दोनों आरोपी दीपक और कृष्णा हैं दीपक मृतिका सीमा का पती है तो वहीं कृष्णा मृतिका सीमा का भाई है पुलिस के मताबिक दीपक और कृष्ण ने सीमा की हत्या केवल इसलिए कर दी कि मिर्तिका सीमा उन दोनों की बात नहीं मानती थी इसी का सबक सिखाने के लिए दोनों जीजा सालों ने सीमा को सबक सिखाने के लिए तेरा तारीक की राज घर का दर्वाजा बंद कर एक तरफ जीजा दीपक ने फावडे से हत्या कर दी तो वहीं दर्वाजे पर कृष्ण खड़ा रहा और दर्वाजा बंद कर मूग दर्शक बना रहा हत्या के बाद कृष्टन ने जीजा दीपक को घर से भगा दिया जिसके बाद अत्या की सूचना काफी देर बाद लोगों के द्वारा पुलिस को दी गई और पुलिस ने जब जाच की तो नतीजा जो सामने आया वह आपके सामने है पुलिस की रासत में खड़े ये दोनों ही राजकुमारी के हत्या के आरोपी है जिने पुलिस अब कोट में पेश करने जा रही है पुलिस को मिली थी धरवालों ने कोई भी सूचना नहीं थी लगबक दस वजे सूचना मिली सूचना मिलने के बार पुलिस मौके पर पहुंची और अपनी कारवाई शुरू थी तो इसमें जो महिला का पती था वो स्वैम यहां पर ठाने पर आया और उसने इस तरह से सच की गई तो उसने अपना जुर्म पूरा थरे से एक्सेप्ट किया कि यह उसने अपनी क्योंकि ग्रह कलेश के करणा लगाता ने दोनों क्ये भीच मन लड़ाई-ढगड़ा होता रहता था तो इसने और इसके लावा महिला है यह अपने माय के में ही रहती थी थी पती भी परिशान करती है तो कुछ करना पड़ेगा तो वहीं पर ये गुस्ता में गए और इसके भाई ने पहले महिला के उपर फावडे से प्रहार किये उसके बाद पती ने भी फावडे से प्रहार किये और प्रहार करने का जो महिला की डैथ हो गई उसके बाद पती वहां से भाग गया इसमसाले ने उसके बाद लागा दिया और उसको घर की पूंडी अंदर से बंद कर दी किसी भी तरह से पुलिस को सूचना नहीं जी ती जब पुलिस को सूचना मिली गाहiyorsun के मांग लिए माध्यम से उसके बाद तूरा मामला समझ मा आया और दोनों नहीं अपना जुन को टॉप स्टोरी ब्यूरो के लिए गाजियाबाद से नितिन चौधरी की रिपोर्ट टॉप से लिए लिए